रभी मित्रों को बेस्ट इस्टेडी क्रास सेज की तरफ से नमस्कार आज हम आपके लिए क्रॉप परड़क्शन टेक्नलोजी रभी क्राप्स के लिए बेस्ट कोश्चन आंथर लाए हैं बेस्ट एगरिकल्चर फोर समेस्टर के जो कि आपके लिए बहुत ही इससे याद हो सकें बढ़ते हैं पहले कोश्चन की तरफ बरसा प्रजाती है तो यह बरसा प्रजाती ज्वार की है बढ़ते हैं अगले प्रशन की तरफ अरगट रोग किस फसल से संबंदित है तो अरगट रोग बाजरा से संबंदित है किस संबंदित है मित्रों यह बाज अजरा से संबन दिथ है बढ़ते हैं अगले परस्ट की तरफ औहला को बाजरा का जन्मस्थान है तो इसका सही एड़ा में आप यहीजिए यह जुरूरakah में बढ़ते हैं ऑगले की तरफ बुवाई के लिए समूचे आलू का आकार कितना होना चाहिए तो इसका सही आंसर है दो दसंबलब पांच संटीमीटर बढ़ते हैं अगले प्रसंद की तरफ आलू में कंद बनने के लिए कुप्युक तापमान है तो इसका सही आंसर है अठारा से वीश डिग्री सलस अब बढ़ते हैं अगले प्रसंद की तरफ सोले नाई जेसन किस फ़सल से सम्मंदित है तो यहाँ आलू से सम्मंदित है बढ़ते हैं अगले प्रसंद की तरफ अंतर राष्टरी भू बिज्ञान के अनुसार सिल्ट कड़ों का ब्यास है तो इसका सही आंसर है 0.02 से 0.002 mm बढ़ते हैं अगले परस्टन की तरफ मिर्दा में उपस्तित बालू, सिल्ट तरफा चिकनी, मिट्टी के सापेच प्रतिसत मात्रा कहलाती है तो इसका सही आंसर है मिर्दा गठन या कई वर पूचा ऐसे भी सवाल पूचा जा चुका है मिर्दा गठन किसे कहते हैं तो मिर्दा गठन उसे कहते हैं बालू, सिल्ट तथा चिकनी, मिट्टी के सापेच पिर्सत मात्रा को ही मृदा अगर्षन कहते हैं बढ़ते हैं अगले परसन की तरफ दो फसलों के बीच में कम समय में ली जाने वाली फसल कहलाती है तो इसे अंतरवर्ती कायंच फसल कहते हैं अर्थात अंतरवर्ती फसल या कायंच फसल भी कहते हैं अब बढ़ते हैं अगले परसन की तरफ ट्रिटकम एस्टिवम के गुर्ण सूतर की संख्या है तो इसका सही अंसर है व्यालिस अब बढ़ते हैं अगले परसन की तरफ ग्राम का बेग्यानिक नाम क्या है बढ़ते हैं यहां है इनी चना को इंगलीज नमे ग्राम है कि बढ़ते हैं अगले प्रश्ण की तरफ कि ब्हएंग अदिक कि अधिक फिल थे सम्बंदित ऩुद का साइए अंसर है कि भै가 प्रशों कि पॉस्टे stores लेह नना हित्व प्रजात ही है तो यह कपास CP क्पाश पास की है बढ़ते हैं अगले प्रस्ट की तरफ गन्य की अधिसाली फसल की बुवाई का समय है तो इसका सही अंसर है जुलाई बढ़ते हैं अगले प्रस्ट की तरफ प्राइमिंग किस फसल से समंदित है तो इसका सही अंसर है तमाकु से बढ़ते हैं अगले प्रसिन की तरफ, बर्सीम की फसल में राइजो बियम बैक्टोरिया पाई जाती है तो कौन सी बैक्टिरिया राइजो बियम की पाई जाती है, राइजो बियम ट्राइफोलियाई बढ़ते हैं अगले प्रेशन की तरफ म्रदा संद्रचना है तो म्रदा कड़ों के बिन्यास को ही म्रदा संद्रचना कहते है बढ़ते हैं अगले प्रेशन की तरफ सबसे अधिक ससंजन का गुण होता है तो यहाँ चिकनी मिट्टी में होता है किस में होता है मित्रू या चिकनी मिट्टी में होता है बढ़ते हैं अगले प्रस्ण की तरफ अधिकांस पौधों दोरा नाइट्रोजन ली जाती है तो किस रूप में ली जाती है या नाइट्रेट के रूप में ली जाती है बढ़ते हैं अगले प्रसंद की तरफ सर्सों के तेल में किस एसिट के कारण चार होता है तो सर्सों के तेल में यूरोसिक एसिट के कारण ही चार होता है अब बढ़ते हैं अगले प्रसंद की तरफ आलू के जुलसा रुख के लिए रसाइनिंग निंद्रन के लिए किसका च्रकाव प्रभावी है तो इसका सही आंसर है डाई थेन यम 45 का किसका है डाई थेन यम 45 का अब बढ़ते हैं अगले प्रसिन की तरफ उसर भूमी में बोने हेदू गेहु की उप्युक्त प्रजाती कौन सी है तो इसका सही आंसर है राज 37 अब बढ़ते हैं अगले प्रसिन की तरफ गेहु में यर कोकिल किस से फ्हलती है तो इसका सही आंसर है ने में टोड से किस से फ्हलती है ने में टोड से अब बढ़ते हैं अगले प्रसिन की तरफ बरसीम को भारत में सर प्रतम कब उगाया गया था या बहुत ही important प्रसिन है तो इसका सही answer है सर फ्लेवर 1904 में मीरापूर खास फर्म सिंध में अब बढ़ते हैं अगले प्रसिन की तरफ सरसों के फल को क्या कहते हैं तो सरसों के फल को सिलकवा कहते हैं मित्रों अगर आपको हमारा या वीडियो पसंद आया हो तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा जिससे की आने वाले और भी वीडियों का आपको जल्दी से ही वीडियो प्राप्त हो जाए साथ में घंटा दवान ना भूलें जिससे की आपको सबसे पहले नोटिफिकाशन मिलें धन्यवाद